भाया बहनी राम राम विलेजफूट लाइव इसाइल चैनल में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों मैं सुबसुबसुबस चल रही हूँ सब्जी के खेत में चलूँगी जो सब्जिया तयार है मैं हुई सब्जिया तोड़ूँगी हमार साथ बने रहीएगा अच्छा हो Mai इसे हम भीन्डिया तोल रख लेएगे देखिए बहुत हिंचा इसका फूल लग रहा है इसमें बहुत हीं साइथ होगी है तो बहुत एच्छी दके भिंडी के लगी हुई है तो आय國 कि मैं तोड़ लेती हूँ तो भिंडी देखें इसमें रेसा होता है जो कि रेसा लगने से हां समे से खुजरी होती है तो मैं इसे बचाक resol gentlemen इसलिदी के दो बातर से खाती हों अरे बार्टलवा मिल जाए दूसर अजय मैंने कर देखें, बादरीमी देखें आई हो देखें रखें, डूबर बहुत का धरेक द से गार, लें हम द शीर साई कि अईय बडला को और झाल को घजब को आई अईयों को अईयों कि अईयों है अईयों कि अटुल फईयों कि आईयों reflect तो मन देखिए अपने जरो भर भिंडी को तोड़ लिया है अब मैं लग चलूंगे अपने घर पर देखिए भिंडी काफी अच्छा है इसमें पिला-फिला फुलाई लिखाई पड़ रहा है बहुत अच्छा लग रहा है अब मैं जरो पेंडी कि के से बाँ तो इस साथ देखिए बगल में उखी के ख्षेती किया गया है बहुत ने अच्छा उख को फसल है तो मैं च्याल रही हूं कि मैंने दो तिन पानी अच्छी से धूलेंगे तो ऐसे में बिल्डी को दूबारा धो लेती हूं कि मैंने इसको टुकड़े में काट लेती हूं तो इसको बीच बीच में से चीरा लगाएंगे वसे में चीरा लगाकर इसको रखती जाओंगे तो मैंने दखें बहुत ही मुलायम भिंडिया लिया है तो मैंने दखें भिंडिया को काट लिया है अब मैं प्याज को काटूंगी तो हमारे घर के देखें कुछ दूरी पर कीर्तन हो रहा है उसी कावाज आ रहा होगा फक्वान के भक्ती होता है अब मैं लेसून का छिलका उतार लेती हूं थोड़ा सा करम मसाला लिया है अब लेसून और प्याज मर्चा सबने एक में मैं पेस्ट बनाऊंगी मसाला को मैं अच्छे से कठोरी मुठाऊंगी तो सबसे पहले मैं चूले में आग जला लेती हूं आग मारा च्छे दख्यें पकड़ लिया है अब इस पर रखोंगे कराही तो आज मैं बनाऊंगी भिंडी का मसालदार सब्जी बनाने के लिए मैंने मसाला पीसके देखे सिल्पटे से रेडी कर दिया है हल्दी पाउडर है थोड़ा सा चैना का बेशन है जिसमें थोड़ा समय डालोंगी स्वादंसार नमक को पानी से घोल बनाऊंगी आज मैं डाल देते हूं सरसव का तेल तो मैंने देखे मसाल सब्जी बनाने भिंडी का मैंने मुलाइम बाला भिंडी लिया हुआ है बहुत ही अच्छे से देखे चैप्षावाई करेंगे तो अच्छे से पख जाएगा इसमें जाता बेसान नहीं लगाओंगी बस हलका हलक एक तो ऑमरा तेल के घरम राम Ray देखे में मुलाओं ऴेसं घ्रइल कर लेती हूं तो है जिए अच्छा बनाती हूं बहुत हिपजे़ी का देल का लिया थे बबगवार %. मैंने इसी तदिके से सारे भिंडिये छान के रख लेती हूँ तो ऐसे हम सारे भिंडिये को देखिए फराई कर लेती हूँ प्याज के तरका लगाएंगे इसमें मर्चा आओ मसाला का पेस्ट मैंने इसमें डाल के अच्छिस पका लेती हूँ तब इसमें रल्दी पॉलर डाल देती हूँ इसमें मसाले के सांस अच्छिस पकाएंगे इसमें स्वाद अंसार नमक डालेंगे मसाला इसमें बहुत हैच्छिस पक गया इसमें पेल देखिए उपर आना इस्टार्ट हो गया है तब इसमें हम फराई किया हुआ भिंडि को डाल के इसके अच्छिस मिलाओंगे तो खाने बहुत ही चेशी लगता है ऐसे हम लग बनाते हैं जादा पाई नहीं जालूंगे तोड़ा सा पानी जालूंगी तो देखिए हमारा हलका साब सबजी को पकाऊंगी यह तब तलक हमारा जाहांटों को गुद के तयार कर लेती हूं कि अच्छिए हमारा भिंडि मसाला बहुत सीची से पके तयार हो गया है अब मैं कराई को नीचे उतार लेती हूं कि मैं देखिए तावा रखोंगी चुले पर अब हम बनाऊंगी रोटी तो इसमें देखिए सोखास हमारे थोड़ा साट्रा लगाया हुगा है तो गोली गोली इसको थोड़ा चकाई बनाऊंगी बड़ा बनाऊंगी तो ऐसे हम रोटी दुबारा बेल के तयार कर लेते हैं तो ऐसे हम रोटी सेके थाली बराखने देती हूं तो मेरा लगे खाना बनके रेडी हो गया है अब हम परोसूंगे सब लोग खाएंगे तो मैंने मुलाएं बाले भिंडी का मसालेदा सब्जी बनाएं दोस्तों उसके साथ में रोटी अगर आज के हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करना सेर करना कमेंट करना मैं फिल मिलूंगे एक नई वेडियो के साथ तक लिए राम राम